Cross cultural psychology के लेसन्स में हमने रिसर्च मेथड्स की बात की। रिसर्च मेथड का मतलब ये है कि जब हम कोई तहकीक करते हैं, रिसर्च करते हैं, तो किस किस तरह करते हैं। और इसमें एक बहुत अहम बात यह है कि हम जो रिसर्च करते हैं किसके साथ करते हैं, और जिसके साथ हम रिसर्च कर रहे होते हैं उसको हम किन मराहिल से, किस प्रोसेस से गुजारते हैं। तो ये जो मॉड्यूल है ये इस बात को डिस्कस करेगा कि दो तरह की research, manipulative and non manipulative जो है वो क्या होती है। साइंटिफिक मेथड जो है ये एक अप्रोच है, जैसे Cross Cultural Psychology एक अप्रोच है, वो एक फील्ड नहीं है, वो बहुत से फील्ड्स का अहाता करती है। तो जो साइकोलॉजी के प्रैक्टिशनर्स हैं वो रिसर्च को, साइंटिफिक मेथड को एक प्रोसेस अप्रोच की तौर पे यूज़ करते हैं ताकि वो असेस कर सके, मेजर कर सकें और बिहेवियर के बारे में पेशन गोई कर सकें। तो आप एक ऐसा सिस्टमेटिक और pre defined procedure, series of steps जो हैं वो डिज़ाइन करते हैं और उनको यूज़ करते हैं। इन सीरीज़ ऑफ स्टेप्स को प्रोसीजर कहते हैं। पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है, उसके बाद क्या करना है और ख़त्म कैसे करना है। इसका न, इसका मकसद क्या है? इसका मकसद ये है कि आप ऑप्टिमल एफिशिएंसी और एक्यूरेसी और ऑब्जेक्टिविटी अचीव करें। यानी आप जो तहकीक कर रहे हैं, जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उसमें काम जल्दी भी हो, बहुत महारत से हो और उसके अंदर कोई ज़ाती बायस शामिल ना हो, बल्कि वो बिल्कुल मारूजी यानी ऑब्जेक्टिव हो। इसके लिए ज़रूरत है कि आप अपनी रिसर्च का एक फ्रेमवर्क बनाएं। जैसे क्वेश्चन को आंसर करने के लिए पहले उसका एक फ्रेम, तस्वीर खींचने के लिए उसका एक फ्रेम बनाया जाता है। आप ऐसे ही तो नहीं इधर उधर कैमरे को दौड़ाते, इसी तरह आप ड्राइंग के लिए भी यही करते हैं। तो रिसर्च के लिए, प्रोसीजर के लिए पहले आपने अपने क्वेश्चन को फ्रेम करना है कि आप क्या पूछना चाह रहे हैं, क्या इन्वेस्टिगेट करना चाह रहे हैं, और तभी आप उसको अच्छे तरीके से आंसर कर सकते हैं। तो ये जो साइंटिफिक मेथड के स्टेप्स हैं, इनको एक नज़र दोबारा डाल लेते हैं ताकि अब मैं आपको बताऊं कि Manipulative और Non-Manipulative Research में क्या फ़र्क है, वो किस चीज़ को कहते हैं। तो आपने रिसर्च प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किया।
लोग एक इदारे से नौकरी छोड़ के दूसरे इदारे में क्यों जाते हैं, ठीक। अब आपने इसके बारे में जो रिव्यू किया लिटरेचर, वो जो पहले इस मौजू पे काम हुआ हुआ, फिर आपने उसका हाइपोथेसिस फॉर्म किया कि बेहतर से बेहतर की तलाश में लोग अपने करियर के लिए, अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी के लिए ये फ़ैसला करते। उसके बाद आपने डिज़ाइन की कि मैंने उनसे सवाल पूछना है या इंटरव्यू करने हैं या जिस तरीके से ऑब्ज़र्व करना है, या हो सकता है कि आपने इदारे के जो ज़िम्मेदार लोग हैं, कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ हैं, उनसे इंटरव्यू करना हो बजाय उन लोगों से करने के जो छोड़ के जाते हैं, या दोनों से करना हो। ये सारे मराहिल डिज़ाइनिंग में चलते हैं। फिर आप कंडक्ट करते हैं रिसर्च को, यानी एक्चुअली इंटरव्यू करते हैं या सवालनामा बनाते हैं या उनको कैमरा रिकॉर्ड यूज़ कर रहे हैं अगर आप, तो उसके एनालिसिस करते हैं। उसके बाद आप उस डेटा को जो जमा होता है वो डेटा इकट्ठा करते हैं, उसके एनालिसिस करते हैं। इसमें आपने क्या एनालाइज करना है, कि कोर क्या लेने हैं, या अगर फोटोग्राफिक मटेरियल है तो उसमें क्या देखना है, फिर उसमें से नतीजा निकालते हैं। तो रिसर्च मेथड्स में जो दो चीज़ें हैं वो Manipulative यानी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, जिसमें आप एक्चुअली तजर्बा करते हैं तो सब कुछ कंट्रोल करते हैं और आप दखल अंदाजी कर रहे होते हैं, और Non-Manipulative Research जिसमें आप डिस्क्राइब करते हैं, उस बात की तस्वीर कशी करते हैं, लेकिन दखल आप नहीं देते, जो हो रहा होता है उसको उसी तरह पेश कर देते हैं। Non-Manipulative में जो फिनोमिनन ऑफ इंटरेस्ट है वो जैसे होता है नेचर में, रिसर्चर ऐसे ही उसको पेश कर देता है, वो उसमें इंटरफेयर नहीं करता जो कुछ हो रहा होता है, और वो एक पैसिव रिकॉर्डर के तौर पे अपना रोल प्ले करता है। इसका गोल ये है कि आप ऑब्जर्व करें, डिस्क्राइब करें, कंट्रोल या चेंज करना इस रिसर्च का गोल नहीं है। और इसके डेटा कलेक्शन के मेथड भी फिर फ़र्क हो जाते हैं। Manipulative जो है जैसे एक्सपेरिमेंटल रिसर्च है जिसमें आप हर दखल करके कंट्रोल कर रहे होते हैं, रिसर्चर कंट्रोल करता है वेरिएबल पे, इवेंट्स पे, इससे कॉज एंड इफेक्ट को डिटरमिन करने के लिए यूज़ किया जाता है। साइंटिफिक साइकोलॉजी इसीलिए नाम है क्योंकि उसमें एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं और एक ख़ास सेटिंग में किए जाते हैं।